मुझे क्वेश्चन पे दिया हुआ है कि ABC एक isosceles triangle है जिसमें AB equal है AC के। मैंने BA को इस तरह से D तक प्रोड्यूस किया कि जो ये AD है ये इक्वल हो गई इस AB के, ठीक है। शो करो ये वाला जो एंगल होगा BCD ये राइट एंगल ट्राइंगल होगा। तो देखो किस तरीके से शो करेंगे। अगर मैं बात करूँ इन ट्राइंगल ABC की, ठीक है, ABC में जो हमारी AB है वो इक्वल है AC के, ये मुझे गिवन है, ठीक। तो क्या इंप्लाइज करेगा ये वाला जो एंगल है, ठीक है, ये वाला एंगल को आप नाम दे दो 1, ये जो एंगल 1 है ये इक्वल होगा एंगल B के, यानी कि जो आपका एंगल B है वो इक्वल होगा एंगल 1 के। Angle opposite to equal sides are equal, angle opposite to equal sides are equal, ठीक। अगर मैं बात करूँ इन ट्राइंगल ACD की, इस वाले ट्राइंगल की, तो इस वाले ट्राइंगल में देखो अब हम इसे क्या करके दिखाएंगे, सिंस AB equal है AC के एंड AB किसके इक्वल है, AD के, ठीक है, गिवन है दोनों, तो क्या इंप्लाइज करेगा कि AC equal हो जाएगी AD के, ठीक। तो अगर मैं इस ट्राइंगल की बात करूं ACD की, तो AC किसके इक्वल होगी, AD के। AC के सामने एंगल आ रहा है D और AD के सामने एंगल आ रहा है आपका ये वाला, इसको कह दो 2, एंगल 2, ये भी इक्वल होंगे, same reason, angle opposite to equal sides are equal, AC equal AD मैं ऊपर प्रूव कर चुकी हूँ, प्रूव ये वाला जितना भी है आप ये यहाँ पे लिखोगे, ठीक है, यहाँ पे इसको। अब हम बात करेंगे इन ट्राइंगल ABC की, तो देखो एंगल BCD की, BCD की, तो angle B plus angle C plus angle D का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। को लिखो आप एंगल B equal है हमारा एंगल 1 के, तो एंगल B की जगह लिखेंगे हम angle 1 plus angle C ऐसे ही रहने दो, एंगल D की जगह लिखेंगे angle 2 is equal to 180 degree. ये आया हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी से, सिंस एंगल 1 इक्वल है एंगल B के एंड एंगल D equal है एंगल 2 के। अच्छा, एंगल 1 और एंगल 2 मिलकर क्या बनाते हैं, एंगल C बनाते हैं, ठीक है। तो ये आ गया आपका ट्वाइस ऑफ एंगल C, ये आ गया आपका 90 डिग्री, और यही मुझे क्या करना था प्रूफ। तो सिंस या hence angle BCD is a right angle.